जय हिंद दोस्तों, अगर आप भी इंडियन आर्मी की तैयारी करते हैं तो आज के 100 क्वेश्चन में से आपके लिए टारगेट रहने वाला है 90 क्वेश्चन का। 90 क्वेश्चन का आपके लिए टारगेट रहेगा। कितने क्वेश्चन आपके सही रहते हैं कमेंट बॉक्स में आपको जरूर बताना है। याद रखें ये क्वेश्चन जो रहेंगे TOP-100 Question रहेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिसमें से आपके लिए टारगेट 90 क्वेश्चन का है। आपको अपनी तैयारी बतानी है कितने क्वेश्चन आपके सही रहते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने है और क्वेश्चन नंबर एक स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, इसमें आपकी जीके और जीएस के दोनों क्वेश्चन आपको मिलेंगे, तो आपको जो है मिक्स प्रश्नों का टेस्ट आज मिलने हैं वाला है। क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने है, जल्दी से आंसर बताइए। मानव त्वचा में रंग देने वाला वर्णक होता है। जो मानव त्वचा का रंग होता है किसके कारण होता है? मेलानिन के कारण होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, मानव शरीर में अनिवार्य अमीनो अम्ल की संख्या होती है। मानव शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या कितनी होती है? 20 होती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। और दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं करा है the Army Boy YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेना है, फिर वीडियो को लाइक कर देना है और वीडियो को शेयर भी कर देना है। क्वेश्चन नंबर तीन, मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो कौन सी धातु पाई जाती है मायोग्लोबिन में? लोहा यानी आयरन आपका पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार, एक वयस्क मनुष्य के लिए सामान्य हीमोग्लोबिन मात्रा प्रति 100 एम एल रक्त में होती है। जो सामान्य मनुष्य होता है इसमें हीमोग्लोबिन की मात्रा जो है पर 100 एम एल में कितनी होती है? 14.5 ग्राम होती। कितनी होती है? हर 100 एम एल में 14.5 ग्राम जो होता है आपका क्या होता है? हीमोग्लोबिन होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने, आपातकालीन स्थिति में के दौरान कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? आपातकालीन स्थिति में कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number A adrenal hormone स्रावित होता है आपातकाल स्थिति में। क्वेश्चन नंबर छह, मानव मस्तिष्क का लगभग कितने ग्राम होता है? भार जो होता है मानव मस्तिष्क का लगभग कितने का होता है? 1350 ग्राम का होता है। ये एवरेज आपका निकाल सकते हो। क्वेश्चन नंबर सात, रक्त में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? Which element has the main role in blood, role in blood? तो राइट आंसर क्या रहेगा? सी ए इसका राइट आंसर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं क्या हो जाती हैं? ऊंचाई पर जाने लाल रक्त कणिकाएं जो होती हैं इनकी संख्या क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइन, मानव रक्त के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? तो लसिकाएं कोशिकाएं जो होती हैं किस अंग में बनती हैं? ये बनती है आपके दीर्घ अस्थि में। कहा? लॉन्ग लाइफ, दीर्घ अस्थि में। क्वेश्चन नंबर दस है, थाइमस ग्रंथि द्वारा निर्मित हार्मोन का नाम क्या है? थाइमस ग्रंथि द्वारा जो है कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो कौन सा हार्मोन? थाइमोसिन। थाइमोसिन हार्मोन जो होता है ये आपका किसके द्वारा स्रावित होता है? थाइमस ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है। ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मानव शरीर में पैरों की हड्डियां कौन सी है? तो मानव शरीर में पैरों की हड्डी होती है फिबुला एवं टिबिया। फिबुला और टिबिया जो होती है पैरों की हड्डियां होती हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो ईईजी का प्रयोग जो है किसके लिए? मस्तिष्क यानी ब्रेन के लिए किया जाता है। आपको बस जो है ईईजी की फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में बतानी है। क्वेश्चन नंबर तेरह, पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है। पेप्सिन एंजाइम कहाँ पाया जाता है? आमाशय के जठर रस में या आमाशय की जठर ग्रंथि में पाया जाता है। बस जठर रस से आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से कौन सा रक्त में ऑक्सीजन अधिग्रहण का कार्य करता है? निम्न में से कौन सा ऑक्सीजन में ऑक्सीजन अधिग्रहण करता है? रक्त में ऑक्सीजन का क्या करता है? अधिग्रहण करता है हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव तंत्र मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन एंजाइम नहीं होता? मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा पाचन एंजाइम नहीं होता? तो कौन सा नहीं होता? राइट आंसर रहेगा option number B gastrin. Gastrin जो होता है पाचन तंत्र का हार्मोन नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मस्तिष्क जिम्मेदार होता है। तो मस्तिष्क सोचने के लिए, हृदय की गति नियंत्रण करने के लिए, शरीर को संतुलन बनाने के लिए, इन सभी के लिए क्या होता है? जिम्मेदार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्मोन का उदाहरण है। हार्मोन जो है कौन सा उदाहरण है? ऑक्सीटोसिन, रेनिन, पेप्सिन या फिर साइनोसिन। तो हार्मोन का उदाहरण कौन सा है? ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भोजन का प्रमुख अंग कौन सा है? भोजन का एक प्रमुख अंग है कौन? कार्बोहाइड्रेट। भोजन का एक प्रमुख अंग क्या है? कार्बोहाइड्रेट। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में इंजन का काम करता है? इंजन का काम कौन करता है मानव शरीर में? कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैप्सूल का आवरण बना होता है। कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? स्टार्च का बना होता है। क्वेश्चन नंबर 21, शहद का प्रमुख घटक होता है। तो मेजर कंपाउंड आपको या कंपोनेंट बताना है हनी का। तो शहद का मुख्य घटक जो होता है ये कौन सा होता है? फ्रक्टोज होता है। ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? कौन सी शर्करा जो है तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? कौन सी शर्करा? ग्लूकोज। ग्लूकोज जो होती है ऐसी शर्करा होती है जो तुरंत क्या करती है? ऊर्जा प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहद में मुख्यतः होते हैं। शहद में मुख्यतः होते हैं, शब्द में मुख्यतः क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होती है। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं करा है जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। क्वेश्चन है, प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। प्रोटीन बनाने के लिए 20 अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है और हमारे शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या जो होती है कितनी होती है? 20 ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? शरीर में ऊतकों का निर्माण जो टिश्यू होते हैं किसके द्वारा होते हैं? इनका निर्माण होता है प्रोटीन द्वारा। सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशतता होती है। सोयाबीन में कितने प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है? तो 42% प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन का उच्चतम स्रोत कौन सा है? The highest source of protein is, तो हाईएस्ट सोर्स जो है ये सोयाबीन है। ये सभी जो है मछली और मूंगफली जो है ये हाई क्या कह सकते हैं उच्चतम स्रोत हैं, पर सबसे अधिक प्रतिशतता तो होती है ये सोयाबीन पर पाई जाती है प्रोटीन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का सर्वोच्च स्रोत है? विटामिन ए का सर्वोच्च स्रोत कौन सा है? तो गाजर इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। तो मानव शरीर में विटामिन ए कहां भंडारित होता है? यकृत में भंडारित होता है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से रतौंधी होता है? तो रतौंधी जो होता है किसके कारण होता है? विटामिन ए के कारण होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। अगर दोस्तों जल्दी जल्दी में कोई क्वेश्चन आपको गलत बता दूं तो जरूर कमेंट बॉक्स में उसका आपको राइट आंसर बताना है या फिर कमेंट बॉक्स में इसे मेंशन भी कर दूंगा।
क्वेश्चन नंबर इकतीस है, थायमिन है। थायमिन जो है एक प्रकार का क्या है? Vitamin A, vitamin B one को याद रखें विटामिन बी वन को जो है थायमिन इसका रासायनिक नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित विटामिनों में से किस में कोबाल्ट पाया जाता है? तो कोबाल्ट क्या? Cobalt sixty, cobalt sixteen vitamin B twelve में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइनोकोबालामिन है। साइनोकोबालामिन है तो साइनोकोबालामिन जो है एक प्रकार का क्या है, कौन सा विटामिन है? Vitamin B twelve. Vitamin B twelve का रासायनिक नेम क्या होता है? साइनोकोबालामिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रूप स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है। विटामिन जो खट्टे पदार्थों में पाया जाता है, कौन सा विटामिन सी पाया जाता है खट्टे पदार्थों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी का उच्चतम स्रोत कौन सा है? The best source of vitamin C is, तो विटामिन सी का जो सर्वोच्च स्रोत है वो आपका आंवला है। क्या है? आंवला है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों से रक्त आता है और दांत हिलने लगते हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मसूड़ों का रोग जो होता है ये कौन से विटामिन के कारण आता है या कमी के कारण आता है? विटामिन सी की कमी के कारण आता है। तो खट्टे पदार्थ यानी आंवला जो होता है अभी आपका होता है सर्दियों में, तो जरूर खाना आपको चाहिए। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, निम्नलिखित विटामिन में से कौन सा शरीर में भंडारित नहीं होता? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सा विटामिन शरीर में भंडारित नहीं होता? तो याद रखते हैं विटामिन कौन सा? Vitamin D. विटामिन डी जो होता है ये शरीर में भंडारित नहीं होता। विटामिन ए, सी, ई ये सभी जो होते हैं थोड़ी थोड़ी मात्रा में, बिल्कुल कह सकते हैं बिल्कुल थोड़ी सी मात्रा में हमारे शरीर में भंडारित होते हैं। कौन सा विटामिन प्रतिरक्षा प्रदान करता है यानी इम्यूनिटी जो होता है कौन सा विटामिन हमें देता है? तो विटामिन ए जो होता है हमें इम्यूनिटी देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील होता है? जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? मछलियों के यकृत में कौन से विटामिन की, माफ करिए, मछलियों के यकृत में एक तेल होता है, ठीक है, मछलियों के यकृत के तेल में किस विटामिन की प्रचुरता होती है? तो कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो विटामिन डी पाया जाता है। कौन? विटामिन डी पाया जाता है। अब याद रखें विटामिन डी जो है सिर्फ हमें सूर्य से या सन से नहीं मिलता, सनलाइट से नहीं मिलता, यह हमें मछलियों के यकृत में पाए गए तेल से मिलता है, पर उसकी थोड़ी सी मात्रा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब इसका नाम आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा और मैं हो सकता है गलत भी बोलूं, कॉले कैल्सीफेरोल, कॉले कैल्सीफेरोल, कॉले कैल्सीफेरोल रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम क्या है? Cholecalciferol is the common name of the chemical compound हड्डी के calcium, vitamin D, vitamin B, vitamin C. अब थोड़ा सा डिफरेंट आपका आएगा, पहली बार नाम सुना है तो नोट कर लें, कॉलेकैल्सीफेरोल। कॉलेकैल्सीफेरोल जो है विटामिन थ्री, विटामिन थ्री याद रखें, विटामिन थ्री का ये क्या होता है, सामान्य नाम होता है, तो विटामिन डी इसका राइट आंसर रहेगा। अगर नाम करना ठीक है, किसी को डाउट रहेगा तो कॉलेकैल्सीफेरोल सर्च करना, आपको बताएगा विटामिन थ्री का ये कॉमनली क्या होता है, रासायनिक नाम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ई का रासायनिक नाम होता है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन ए का रासायनिक नेम होता है टोकोफेरोल। क्या होता है? टोकोफेरोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? अब क्वेश्चन क्या जीके के आगे साइंस के क्वेश्चन हमने कर लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बताना है who was the prime minister of England at the time of Quit India movement. Bharat छोड़ो आंदोलन के समय उन्नीस सौ बतालीस कौन थे? चर्चिल थे। कौन थे? चर्चिल थे। यहां सही कर लें, कौन? चर्चिल, ठीक है, यहां सही कर लें, ठीक है, इंग्लिश वाले प्लीज आप सही कर लें, चर्चिल थे। कौन थे? चर्चिल। कौन थे? चर्चिल थे। भारत छोड़ो आंदोलन जो कि उन्नीस सौ बतालीस में हुआ था, यानी उन्नीस सौ बतालीस में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री चर्चिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने करी थी? अब याद रखें जीके के क्वेश्चन हो सकता है एक या दो गलत हो, क्योंकि लूशन में कुछ क्वेश्चन आपके गलत दिए हुए हैं, पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने करी थी? किसने करी थी? राजेंद्र प्रसाद ने करी थी। किसने? राजेंद्र प्रसाद ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ अठतीस का अधिवेशन किस शहर में हुआ था? तो उन्नीस सौ अठतीस का जो अधिवेशन हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, ये हुआ था हरिपुरा में। कहां पर? हरिपुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया था। भारत छोड़ो आंदोलन का किसने लीड किया था? क्विट इंडिया मूवमेंट को किसने लीड किया था? बिल्कुल सही, महात्मा गांधी जी ने लीड करा था। और लूसेंट बुक में इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं दिया हुआ है। तो बोल रहा हूं, हो सकता है लूसेंट बुक से मैंने क्वेश्चन उठाए हैं तो एक दो क्वेश्चन गलत हो सकते हैं, जितना मुझे पता है, हो सकता है सभी क्वेश्चन सही हो। तो option number D, option number C इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन जो कि उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था अध्यक्षता की थी? उन्नीस सौ इकतीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन की अध्यक्षता किसने करी थी? किसने करी थी जल्दी से बताइए। यह करी थी वल्लभ भाई पटेल ने। Option number D, option number C right आ रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सुझाव दिया था कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाएगा? अगर आपने ध्यान से कोई भी महात्मा गांधी की बायोग्राफी या कुछ भी पढ़ा होगा या कुछ भी देखा होगा, उनका ही विचार था कि आज़ादी के बाद या स्वतंत्रता के बाद जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या इंडियन नेशनल कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए, ये कहा था। और इसे लीड किसने करा था? उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो है इसे लीड करा था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसीलिए कहा जाता है जवाहर जवाहरलाल नेहरू या फिर गांधी फैमिली है, ये किसकी फैमिली है? ये पंडित जवाहरलाल नेहरू की फैमिली है। तो कांग्रेस जो है इसी नाम पर चली हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, या कांग्रेस जो है एक फैमिली के नाम पर चली हुई है, एक पार्टी जो है फैमिली के नाम पर चली हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और गांधी जी भी बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है हमारे संविधान के लिए और हमारे इतिहास के लिए। तो हमारे जीवन से प्रकाश चला गया, गांधी जी के लिए शब्द जो है किसने प्रयोग किया था? यह प्रयोग कोई किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। क्वेश्चन नंबर 50, वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस को छोड़ने के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना करी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसकी स्थापना करी थी? उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस छोड़ने के बाद फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हंटर आयोग की नियुक्ति की थी। हंटर आयोग की नियुक्ति किसने करी थी? माफ करिए, हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी, किसके बाद की गई थी? तो हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हंटर आयोग की नियुक्ति जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बतालीस के आंदोलन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में कैद करके रखा गया था? तो उन्नीस सौ पैंतालीस का जो आंदोलन हुआ था वहां पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बांकीपुर, कहा? बांकीपुर जेल में रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया डिवाइडेड, अब याद रखें इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? मोस्ट इंपोर्टेंट बुक है, मुझे इंपॉर्टेंट बुक लगी। Who was the author of the book India Divided? ये लिखी थी किसने? जल्दी से बताइए। इंडिया डिवाइडेड लिखी थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? भूदान आंदोलन जो है किसने प्रारंभ किया था? विनोबा भावे ने प्रारंभ किया था। Next question, life divine, life divine important book है, किसने लिखी थी? यह लिखी थी अरविंद घोष ने। किसने? अरविंद घोष ने। ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी के प्रवर्तक कौन थे? तो बंगाल की एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में, सतारह उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी या सतारह सेवेंटी एट्टी फोर में हुई थी।
और इसकी याद रखें, इसके प्रवर्तक कौन थे? सर विलियम जोन्स। कौन थे? सर विलियम जोन्स थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गवर्नर के कार्यकाल के दौरान 1921 में कोलकाता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण किया गया था? विक्टोरिया मेमोरियल जो है कहाँ है? कोलकाता में है, बांग्लादेश, माफ करें पश्चिम बंगाल में 1921 में, ठीक है, निर्माण जो पूरा हुआ था 1921 में इसका। और ये कौन थे गवर्नर कौन थे याद रखें, तो गवर्नर का नाम था लॉर्ड रीडिंग। क्या? Lord Reading, option number D इसका राइट रहेगा। फिर से पढ़ देता हूं, किस गवर्नर के काल में, तो लॉर्ड रीडिंग के काल के दौरान जो है 1921 में कोलकाता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण जो है पूरा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, देवदास उप, उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो देवदास जो है किसके द्वारा लिखा गया था? देवदास लिखा गया था शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। किसके? शरद चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिसंबर 1911 में पहली बार जनगणना कहां पर की गई थी? तो पहली जनगणना जो है कब? 27 दिसंबर, 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता में करी गई थी। ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू करा था? बस आपको कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बताना है। भारत का पहला समाचार पत्र कौन था? बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा गया है कि पहला समाचार पत्र जेम्स हिक्की ने शुरू करा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है? Who is the author of the post office? Post office लिखी गई थी रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोदान किसकी रचना है? गोदान किसने लिखी थी? मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी थी गई थी गोदान। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सिविल सेवा का सूत्रपात किसने किया था? भारत में सिविल सेवा का सूत्रपात किसने करा था? तो सिविल सेवा किसने शुरू करी थी? यह करी थी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना करी गई थी? किस एक्ट के तहत, किस एक्ट के तहत जो है भारत में सुप्रीम कोर्ट, क्या सुप्रीम कोर्ट की स्थापना करी गई थी? तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना करी गई थी रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत, 1773 के तहत करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा, माफ करिए यहां सबसे बड़ा नहीं होगा, माफ कीजिए सबसे बड़ा मैं क्वेश्चन भी ऐड करा है, पर यहां पर है कि भारत का सबसे पुराना, सबसे पुराना, सबसे ओल्ड, सबसे ओल्ड नेशनल पार्क कौन सा है? सबसे ओल्ड नेशनल पार्क कौन सा है? तो राइट आंसर क्या रहेगा?
राइट आंसर रहेगा Jim Corbett park. Jim Corbett park जो है सबसे पुराना, भारत का सबसे पुराना पार्क है, माफ करें नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुल्तानपुर वर्ल्ड अभयारण्य स्थित है। सुल्तानपुर वर्ल्ड, यहाँ बर्ड आएगा, ठीक है, वर्ड आएगा, पक्षी। सुल्तानपुर वर्ल्ड अभयारण्य कहाँ पर स्थित है? तो ये आपके गुड़गांव में स्थित है। Option number D right answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अभयारण्य जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सा वाइल्ड लाइफ जो है आपका एलिफेंट के लिए प्रसिद्ध है? तो एलिफेंट के लिए आपका पेरियार अभयारण्य जो है प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या ओडिशा में स्थित नहीं है? तो ओडिशा में कौन सा अभयारण्य या फिर हाथी रिजर्व या फिर कौन सा पार्क या फिर कह सकते हैं कौन सा वन्य जीव अभयारण्य स्थित नहीं है? तो सोनीतपुर, सोनीतपुर हाथी अभयारण्य जो है, ठीक है, सोनीतपुर हाथी अभयारण्य जो है ओडिशा में स्थित नहीं है। मयूरभंज ओडिशा, सबलपुर हाथी ये भी आपका कहाँ ओडिशा, महानदी हाथी रिजर्व ये भी आपका ओडिशा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दाचीग्राम वन्य जीव अभयारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो दाचीग्राम वन्य जीव अभयारण्य जो है ये आपका कहां पर स्थित है? यह आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरिस्का पक्षी विहार कहां पर स्थित है? सरिस्का वर्ल्ड सेंचुरी लोकेटेड, तो सरिस्का वर्ल्ड सेंचुरी जो है ये आपकी राजस्थान में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कीबुल लामजोआ कहां पर स्थित है? बताने की चुननी पड़ेगी आपका मणिपुर में स्थित है। यहां पर हिरण भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, काजीरंगा किसके लिए जाना जाता है? काजीरंगा किसके लिए जाना जाता है? तो काजीरंगा को जाना जाता है एक सिंग वाले गैंडे के लिए। किसके? एक सिंग वाले गैंडे के लिए। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है ये असम राज्य में स्थित है। सिंपल सा क्वेश्चन पूछूंगा, आपको बताना है काजीरंगा अभयारण्य जो है ये नेशनल पार्क जो है आपका, इसकी स्थापना कौन से वर्ष करी गई थी? जरूर कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताइएगा। और दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है, प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवलादेव घाना पक्षी विहार कहां पर स्थित है? केवलादेव घाना पक्षी अभयारण्य कहां पर स्थित है? तो केवलादेव जी पूछा जाए तो ये आपका 2019 में जीडी में पूछा गया क्वेश्चन, ये आपका भरतपुर राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नंदा देवी जी मंडल किस राज्य में स्थित है? नंदा देवी जी मंडल ये आपका उत्तराखंड में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित राज्यों में से भारत के किस राज्य में मानस राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? तो मानस नेशनल पार्क लोकेटेड तो कहां पर स्थित है? यह आपका असम राज्य में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, गिरी वन, गिरी का वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है, यह किस राज्य में स्थित है? अब गिरी वन याद रखें, गिरी वन जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? ये आपका लॉइन के लिए यानी शेरों के लिए प्रसिद्ध है और ये कहां पर स्थित है? ये गुजरात में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 79, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता? प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत कौन सा नहीं आता? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत जो है आपका कीबुल लामजुआ नहीं आता, कान्हा केसरी नेशनल पार्क ये भी टाइगर के अंदर, रणथंभौर ये भी टाइगर के अंदर, जिम कार्बेट नेशनल पार्क ये भी, ये तीनों के तीनों आपके प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर आते हैं, प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर आते हैं। बस एक सिंपल क्वेश्चन पूछूंगा, आपको बताना है रणथंभौर, रणथंभौर कहां पर स्थित है, जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 80, राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है, ये कहां पर स्थित है या का ये जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? राजाजी राष्ट्रीय पार्क के प्राकृतिक आवास है, प्राकृतिक आवास है किसका? महेश्वर मछली का, एशियाई हाथी का, कस्तूरी मृग का या फिर चीतल का। किसका है? एशियाई हाथी का। राजाजी राष्ट्रीय पार्क में एशियाई हाथी पाए जाते हैं, बस ये याद रख लीजिए। Next question, Silent Valley National Park dash भारतीय राज्य में स्थित है। तो साइलेंट वैली नेशनल पार्क जो है आपका कहां पर? केरल में स्थित है। कहां? केरल में स्थित है। और साइलेंट वैली किसे कहा जाता है, जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान डैश में स्थित है। Pin Valley National Park is dash I is located, कहां पर स्थित है? तो पिन घाटी राष्ट्रीय पार्क यह आपका हिमाचल प्रदेश, हमारे हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगर हिमाचल प्रदेश का कोई स्टूडेंट सुन रहा हो तो आपको बताना है पिन घाटी नेशनल पार्क, पिन घाटी राष्ट्रीय पार्क जो है हिमाचल के किस जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वादीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? तो वादीपुर, ठीक है, वादीपुर राष्ट्रीय पार्क जो है ये आपका कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। Next question, Kanha national park कहां पर स्थित है? तो कान्हा नेशनल पार्क जो है आपका कहां पर? मध्य प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणथंभौर वन्य प्राणी अभयारण्य है, यह भारत के किस प्रदेश में स्थित है? अब याद रखें, रणथंभौर वन्य प्राणी अभयारण्य किस लिए और किसके राज्य में, किस लिए प्रसिद्ध है और किस राज्य में है? गुजरात बब्बर शेर, का, राजस्थान काला हिरण, राजस्थान बब्बर शेर, गुजरात जंगली गधा। तो आपसे पूछा था, जिनने भी राइट आंसर बताया उन सभी के लिए थैंक यू, उन सभी को बहुत बहुत अच्छा, ठीक है। और इसका राइट आंसर रहेगा ये आपका गुजरात, माफ करिएगा राजस्थान में स्थित है और बब्बर शेर के लिए इसे जाना जाता है रणथंभौर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ा अभयारण्य टाइगर रिजर्व कौन सा है? अब याद रखें, यहाँ सबसे बड़े अभयारण्य की बात हो रही है। सबसे बड़ा अभयारण्य जो है यह एक टाइगर रिजर्व अभयारण्य है, यह भी पूछ सकता है, यह है नागार्जुन। तो क्वेश्चन पूछेगा भारत का सबसे बड़ा अभयारण्य कौन है? नागार्जुन रहेगा। अगर क्वेश्चन पूछेगा भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व अभयारण्य कौन सा है, तब भी राइट आंसर क्या रहेगा? नागार्जुन राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरियार वन्य अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? पेरियार वन्य जीव अभयारण्य कौन से राज्य में स्थित है? ये आपका केरल राज्य में स्थित है। कहां पर? केरल राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और याद रखें जिम कार्बेट नेशनल पार्क कभी कभी पूछ लेता है कि Jim Corbett Jim Corbett national park कहां पर स्थित है? ये आपका उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके पिछले साल पूछा गया था। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत, फिर से गलत है यहां पर, स्टार्ट दिख ले, यहां सही कर ले, ठीक है। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किया गया था, किस वर्ष में शुरुआत की गई थी? किस वर्ष इसकी शुरुआत गई थी, कर गई थी प्रोजेक्ट टाइगर की? तो 1973 में इसकी शुरुआत करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी किस राज्य का नृत्य है? कुचिपुड़ी किस राज्य का नृत्य है? तो ऑप्शन नंबर बी आंध्र प्रदेश इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो यामिनी कृष्णमूर्ति जो है किस, माफ करें, यामिनी कृष्णमूर्ति जो है किस डांस से, क्लासिकल डांस से आपकी है? यह है किससे? भरतनाट्यम से। क्या? भरतनाट्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Zakir Hussain, most important question, Zakir Hussain क्या बजाते हैं? तो किस वाद्य यंत्र से हैं? ये तबला बजाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोंगल किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो पोंगल जो है किस राज्य का त्योहार है? तमिलनाडु का त्योहार है। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा।
जलीकट्टू एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन, जलीकट्टू नामक त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? जलीकट्टू जो है आपका तमिलनाडु में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिरुपति किस राज्य में स्थित है? तिरुपति मंदिर जो है ये किस राज्य में स्थित है? तिरुपति मंदिर जो है आपका कहां पर? आंध्र प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। 95 दक्षिणेश्वर मंदिर कहां पर स्थित है? दक्षिणेश्वर, दक्षिणेश्वर टेम्पल लोकेटेड, तो ये कहां पर स्थित है? ये आपका कोलकाता में, कोलकाता में स्थित है। एक बार डाउट है, ठीक है, तो right answer option number A ही रहेगा, ये कोलकाता में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति निकेतन की स्थापना किसने करी थी? शांति निकेतन की स्थापना किसने करी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने करी थी। पूछ लेता है शांति निकेतन किस व्यक्ति से संबंधित है? रविंद्रनाथ टैगोर से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा स्थित है लाल किला किसने बनाया था? आगरा में स्थित लाल किला किसने बनाया था? यह बनाया था अकबर ने। किसने? अकबर ने। Next question, statue of unity की लंबाई कितनी है? तो स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति है और इसे जो है किसने बनवाया था? इसे बनाया, माफ करिए, इसे नरेंद्र मोदी ने बनाया था और माफ कीजिएगा इसकी लंबाई जो है एक सौ बयासी, एक सौ बयासी मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? तो ये मैं बता चुका हूं, हिस्ट्री के क्वेश्चन में पढ़ा होगा। तो एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना 1784 में हुई थी। कब? 1784 में हुई थी। लास्ट क्वेश्चन, केरल राज्य में कौन सी भाषा बोली जाती है? Which language is spoken in the state of Kerala? तो केरल में मलयालम लैंग्वेज बोली जाती है। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट रहेगा। दोस्तों जरूर बताइएगा आपका स्कोर कितना रहा, 100 में से कितने क्वेश्चन आपके सही रहे। एक साल से अधिक अगर आपको तैयारी करते हुए टाइम हो गया है तो 95 क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। अगर 95 क्वेश्चन आपके सही नहीं हो रहे तो अभी भी आपकी तैयारी या फिर आपको तैयारी करने की और ज़रूरत है। बाकी मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।